ये वीडियो देखा आपने, ये कोई और नहीं, ये BJP के नेता हैं जो BJP के दफ्तर में तिरंगे का व्यापार कर रहे हैं। नमस्कार, मैं SHambhu KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak. कभी आपने कल्पना की थी, कभी आपने सोचा था कि कोई राजनीतिक दल ऐसा भी आएगा जो तिरंगे को व्यापार बना देगा? आप सोचिए, लोग सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं कि जो लोग कश्मीर फाइल्स का टिकट मुफ्त में बांट रहे थे वो 20 रुपए में तिरंगा बेच रहे हैं। ये वीडियो देखिए, AKHILESHYADAV ने ट्वीट किया है कि बताइए BJP के नेता, इस देश के प्रधानमंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर, तिरंगे पर कितना जीएसटी है। आप सोचिए, प्रधानमंत्री ने कहा था कि घर घर तिरंगा फहराएंगे। ये आजादी का अमृत महोत्सव हो रहा है, आजादी के 75 साल हो जाएंगे 14 अगस्त के दिन, लेकिन सोचिए कि किसी ने कल्पना नहीं की थी कि तिरंगे को ये व्यापार बना देंगे। वैसे तिरंगे के अपमान करने का ये आरोप BJP पर पहले भी लगा है। सोचिए, पूरे देश के लोगों ने अपना डीपी बदल लिया है, सबके डीपी में तिरंगा है, लेकिन अभी भी आरएसएस की डीपी में तिरंगा नहीं है, मोहन भागवत के डीपी में तिरंगा नहीं है। AKHILESHYADAV ने इसको लेकर भी कहा है कि अरे सर, आर BJP तो कठपुतली है, मुखौटा है, जो असली पार्टी है आरएसएस वो तो तिरंगा लगाती भी नहीं है। इससे पहले भी एक तस्वीरें सड़क पर सामने आई थी कि तिरंगा लपेटा हुआ था नीचे और ऊपर भाजपा का झंडा फहरा रहा था। कई BJP दफ्तरों की तस्वीरें जारी हो चुकी है जिसमें BJP का झंडा ऊपर है और तिरंगा नीचे है। तो सोचिए, अब तो साफ हो गया है। एक वीडियो और आया था जो अभी वायरल हो रहा है करनाल से। अगर आप राशन की दुकान पर जा रहे हैं और राशन खरीद रहे हैं तो सबसे पहले 20 रुपए का तिरंगा खरीदना होगा। ये वीडियो सुन लीजिए।
मैं राशन लेने आया हूँ। आज मेरे पास इसका डैडी जीवा था, वो मेरे को दे देता था, मैं अगले चांस में दे देता था। इन्होंने मेरे को बिल्कुल ही मेरा मिसेज का अंगूठा धक्के से लगवा लिया मशीन पे। ठीक है, एक मिनट सर जी, मेरे पास सुनो।
आप ये बताएं, आप झंडे की क्या बात है पहले तो वो बताइए।
हाँ झंडे की बताऊंगा मैं सर जी।
जी।
तो ये बोले झंडा ले लो, झंडा मैं नहीं लेना चाहता। जब मैंने राशन लेना है मेरे पास पैसे ही नहीं है। अब मैंने कई दस बीस बंदों से पैसे मांगे, बोले भाई हमारी मजदूरी नहीं लगी है, मैं पैसे कहां से लाऊंगा। जब मैं दिहाड़ी कर रहा हूँ तो मेरी भी दिहाड़ी लग रही तो।
सुना आपने इस मजदूर की बाइट। ये कह रहे हैं कि दुकानदार ने कहा कि जब तक राशन फ्री वाला नहीं मिलेगा अगर बीस रुपए का तिरंगा नहीं खरीदते हो। लेकिन ये कोई बड़ी बात नहीं है, इससे भी आगे BJP के लोग तिरंगा का कितना सम्मान करते हैं उसका थोड़ा इतिहास जान लीजिए। शुरुआत से ही आरएसएस ने तिरंगा का विरोध किया है। पंद्रह साल पहले लगभग आरएसएस के दफ्तर में कुछ लोग नागपुर तिरंगा झंडा फहराने गए थे, उनको तेरह साल जेल में रहना पड़ा था। दरअसल BJP-RSS की कोशिश है कि इस देश को एक धार्मिक राष्ट्र बना दिया जाए। वो हिंदू कहने के लिए कहते हैं, लेकिन दरअसल वो ब्राह्मण राष्ट्र है और वो चाहते हैं कि इस देश का झंडा तिरंगा नहीं भगवा हो, जिसमें जातिवाद हो, मनुवाद हो, ब्राह्मणवाद हो, जिसमें संविधान के लिए जगह नहीं हो, जिसमें S C S T O B C minority के लिए कोई जगह नहीं हो। तो सोचिए, ये तिरंगा का व्यापार कर रहे हैं। लेकिन इतना ही नहीं, गुजरात के ऐसे ऐसे लोगों को ठेका दिया गया है, ऐसे ऐसे तिरंगा बन के आ रहे हैं। पहले तिरंगा खादी का होता था, इन्होंने बिल लाया कि तिरंगा अब किसी पोलिस्टर पर भी बन सकता है। कई सारी कंपनियों को इन्होंने ठेका दे दिया है। करोड़ों के तिरंगा अनफिट बनाए गए हैं, किसी का साइज ठीक नहीं है, किसी में अशोक चक्र ठीक नहीं है, किसी में अशोक चक्र तिल्ली की संख्या ठीक नहीं है। इस तरह की तमाम गड़बड़ियां सामने आ रही है। सोचिए, जो लोग नोटबंदी में गलत नोट छाप दे, छोटा बड़ा नोट छाप दे, जो लोग कोरोना में ताली थाली बजवा दे, जो लोग आपको पैदल चला दे तीन तीन हजार किलोमीटर तक, वो सरकार कुछ भी कर सकती है। और उसमें इनका साझेदार है मीडिया। क्या किसी टेलीविजन चैनल ने, टीवी अखबार ने आरएसएस से पूछा कि आप तिरंगा क्यों नहीं फहराते हैं? एक AAJTAK का पत्रकार है शुभंकर मिश्रा, वो एक कहानी फैला रहा है। किसका? मोहन भागवत का। इसमें मोहन भागवत कह रहे हैं कि हम लोग तिरंगा का बहुत सम्मान करते हैं। आजादी से पहले एक 300 फीट ऊंचा तिरंगा फहराया जा रहा था, तिरंगा बीच में फंस गया, एक आरएसएस के कार्यकर्ता ने जाके तिरंगा ठीक कर दिया। अरे सर, बहुत अच्छा, आपकी कहानी मान भी लिए, तो एक बात बताइए कि आरएसएस के डीपी पर तिरंगा क्यों नहीं है, नागपुर में तिरंगा क्यों नहीं है? अब बता रहा हूं ये लोग तिरंगा क्यों फहराना चाह रहे हैं। दरअसल आरएसएस और BJP, मनुवाद ब्राह्मणवाद बहुत कमजोर हुआ है सामाजिक रूप से। इस देश में फूले पेरियार अंबेडकर का लगातार प्रचार प्रसार हो रहा है। एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी लगातार स्कूल कॉलेज जा रहे हैं, वो अपने अधिकारों को समझ रहे हैं। उनको लगता है कि उनको जो अधिकार मिला है वो संविधान से मिला है, भारत की यूनिटी संविधान से है, भारत की आन बान शान तिरंगा संविधान से है। इस देश का संविधान है तो भारत है, इस देश की सेना की शान संविधान है, इस देश का संविधान इस देश की नागरिक को सुरक्षा देता है, इस देश का इस देश का संविधान इस देश को देश बनाता है, सम्राट अशोक का देश बनाता है। बस इसी से इनके पेट में तकलीफ है। और अब लग रहा है कि जिस देश के 90-95% आबादी संविधान को मानता है, जिस देश में 90% आबादी, 95% आबादी तिरंगे का सम्मान करता है, उस देश में ऐसे राजनीति नहीं चलेगी। इसलिए इनकी मजबूरी है, वरना इनके दिलो दिमाग में तो भगवा बसा हुआ है। और वो भगवा कहाँ से आया है? वो भगवा भी बुद्धि, बुद्धिज्म से आया है। मैं फिर कह रहा हूं, ये जो दिखाते हैं वो कहते नहीं हैं, जो करते हैं वो दिखाते नहीं। आप सोचिए, तिरंगे की दुकान लग रही है बीस-बीस रुपए में, और वो भी पार्टी दफ्तर से। ये पैसा कहाँ जाएगा? BJP कश्मीर फाइल्स के टिकट बांट रही थी, अब पैसे की बात कर रही है। लगातार सोशल मीडिया पर लोगों ने इसको लेकर प्रतिक्रिया दी, और मैं इसलिए बार-बार कहता हूं कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। मैं तिरंगे को लेकर कुछ वीडियो आपको दिखा दूं कि किस तरह से इस देश में लगातार कश्मीर फाइल्स के टिकट फ्री बांट रहे थे, वो तिरंगा 25 रुपए में बेच रहे हैं। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये कीर्ति आजाद ने कहा है। सोचिए, कीर्ति आजाद इस देश के क्रिकेटर रहे हैं, वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम में थे। और ये देखिए, ये तिरंगा है, न जाने कितने उन्हें कुर्बानी दी, अपनी पूरी जवानी जेल में बिता दी, तब जाकर शान से झंडा लहराया। राजनीतिक और इवेंटबाजी के चक्कर में देखिए, ये BJP के दफ्तर में, इसको कल मुख्यमंत्री वाईएसआर ने भी शेयर किया था, उल्टा तिरंगा फहरा रहे हैं BJP के कार्यकर्ता हैं ये लोग। और ये देखिए, भाजपा के कार्यालय तिरंगे की दुकान बन गए हैं। भाजपा बताए झंडों पर कितनी जीएसटी देना पड़ेगा, AKHILESHYADAV ने यह ट्वीट किया है। तो वो तमाम तस्वीरें आपके जहन में गुजर रही होंगी जिसमें साफ था कि BJP के दफ्तरों में, ये देखिए, देशभक्ति हो तो BJP वालों की तरह, तिरंगा मात्र 20 रुपए का। तिरंगा बनवाने में भी सोचिए, कंपनियों को कहा गया कि जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का फंड होता है उससे तिरंगा बनवाइए। सोचिए, तिरंगा का भी ये लोग बिजनेस कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, और ये कहते हैं कि मैं राष्ट्रवादी हूं। तिरंगे को लेकर तिरंगा यात्रा में, लेकिन ये तो कुछ भी नहीं था, कल तिरंगा यात्रा में BJP वालों ने एक दूसरे को सर फुटौल कर लिया। AKHILESHYADAV ने कहा कि तिरंगा यात्रा को तो कम से कम तिरंगा यात्रा रहने दो, तिरंगा यात्रा को तो कम से कम दंगा यात्रा मत बनाओ। क्या आप लोगों को लगता है कि जो आरएसएस अभी भी अपना डीपी नहीं बदल रही है, जिस नागपुर में तिरंगा बहुत साल, 50 साल तक नहीं फहराया गया, क्या BJP तिरंगे के नाम पर सिर्फ राजनीति कर रही है और जिसकी कोई भागीदारी नहीं है? आरएसएस के बारे में लोग कहते हैं कि आज़ादी के आंदोलन में उनकी भागीदारी नहीं थी। खैर, आज़ादी से पहले क्या था नहीं था अलग बात है, आज़ादी के बाद आरएसएस की क्या मजबूरी है और क्या भारत का संविधान खतरे में है? कौन लोग हैं वो 5% लोग जातिवादी, मनुवादी, ब्राह्मणवादी जो इस देश के संविधान को नहीं मानते हैं, उनकी पहचान क्या है? आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। और क्या लगता है आप लोगों को कि क्या इस देश के हर नागरिक के दिलों में तिरंगा नहीं बसता है? कौन लोग तिरंगे के नाम पर राजनीति कर रहे हैं? और क्या गरीब को तब राशन देंगे जब वो तिरंगा खरीदेगा?
जो दिखाने का नाटक कर रहा है वो दरअसल व्यापार है। तिरंगा इस देश के हर नागरिक के दिल में बसता है, क्योंकि हम सब संविधान को मानने वाले हैं। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया। National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।